दोस्तों, बिहार में bihar ssc second inter स्तरीय बहाली की जो नोटिफिकेशन है वो आ चुकी है। आपको बता दें ये जो बहाली है करीब तीन हज़ार से भी अधिक सीटों पे होने वाली है। ये बहाली जो रहेगी अलग-अलग पदों पे है, अलग-अलग क्वालिफिकेशन है जिसके लिए रखा जाएगा। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में हम समझाएंगे कि अगर आप bihar ssc inter स्तरीय बहाली का इंतजार कर रहे थे तो कब से इसके लिए आवेदन होगा, क्या-क्या क्वालिफिकेशन हो सकता है और कितने सीटों पे ये बहाली होगी, जिसकी पूरी जानकारी हम आपको डिटेल में समझाएंगे। बहाली के बारे में अधिक जानना है तो गूगल ओपन करिए, सर्च करिए online update S T M dot in, आप इस Website पे आ जाएंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे, Website पे काफ़ी सारे अपडेट किए जाते हैं, जैसे लेटेस्ट अपडेट में जितने सारे बहाली की नोटिफिकेशन आती है सबका अपडेट आपको मिल जाता है। साथ ही सरकारी योजना से जुड़ा भी सारी अपडेट आप पा सकते हैं, एडमिट कार्ड, रिजल्ट, एडमिशन, इससे जुड़ा सारा अपडेट आप इस Website से पा सकते हैं। तो हमेशा इस Website को विजिट करें। बहुत सारे टॉपिक पे वीडियो नहीं बना पाते, लेकिन आपको पोस्ट मिल जाएगा जिसके माध्यम से आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। जैसे अभी हम बात कर रहे हैं bihar ssc second inter level vacancy के बारे में, तो आपको लेटेस्ट जॉब में ही इसका मिल जाएगा, जिसमें काफ़ी सारे पद रखे जाते हैं, जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर, क्लर्क, पंचायत सचिव, अमीन जैसे पद आपको देखने को मिलते हैं। आप नीचे जब स्क्रॉल करेंगे, जिसके लिए आवेदन की जो प्रक्रिया है आपको नेक्स्ट मंथ यानी सितंबर से स्टार्ट होगा और लास्ट डेट अक्टूबर तक रहने वाला है। अभी एप्लीकेशन फ़ी का जिक्र नहीं किया गया, तो इसलिए यहाँ पे आपको कमिंग सुन है। जैसे ही ये जिक्र कर दिया जाएगा तो आपको यहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा। आपको बता दें ये पोस्ट तीन हज़ार से अधिक है, लेकिन ये अभी क्लियर नहीं किया गया कि किस पद के लिए कितने सीटें निर्धारित की गई है, क्योंकि अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आना बाकी है। फिलहाल इसका जो नोटिफिकेशन है ये पेपर के माध्यम से जारी किया गया है, जिसमें सारी जानकारी को समझाई गई है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हम आपको क्लियर करके समझाते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। क्लियर लिखा हुआ है कि द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा का विज्ञापन अगले माह आएगा, तीन हज़ार से अधिक रिक्तियाँ रहने वाली है इसमें। आपको बता दें आठ वर्ष बाद आएगी इंटर स्तरीय पदों पर विज्ञापन, क्योंकि ये जो बहाली है दो हज़ार चौदह का ही आया हुआ है। चौदह के बाद अब जो ये बहाली है आपको दो हज़ार बाईस में आने वाला है, लगभग आठ वर्ष बाद ये बहाली आने जा रही है। आपको बता दें जब चौदह में ये फॉर्म आया था तो लगभग अठारह लाख छात्रों ने आवेदन किया था इस बहाली में, और ये जो बहाली था करीब तेरह हज़ार पदों पे ही निकाला गया था। इस बार भी संभावना है कि जो बहाली आएगी इसमें भी आपको तीन हज़ार से अधिक सीटें मिलेगी और फॉर्म भी काफ़ी सारे छात्र अप्लाई करेंगे, क्योंकि इंटर स्तरीय ये बहाली रहेगी। क्लियर आपको बता दें क्या क्या बताया गया है। अगले माह द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा का विज्ञापन आएगा। बिहार राज्य कर्मचारी चयन आयोग के पास अब तक दो हज़ार रिक्तियाँ इसके लिए आ चुकी है। ये रिक्तियाँ छः विभागों ने आठ श्रेणियों में भेजी है। अभी लगभग आधा दर्जन विभाग और रिक्तियां भेजेगी। जल्द ही एक हज़ार और रिक्तियां आने की संभावना है। अगले माह के मध्य तक इसका विज्ञापन आने की संभावना है और सितंबर के मध्य तक इसका ऑनलाइन आवेदन होगा। यहाँ पर सारी जानकारी बता दी गई कि इसका नोटिफिकेशन इस माह के मध्य तक, यानी आपको आधा जब ये मंथ हो जाएगा तो आपको विज्ञापन आएगी और आवेदन की जो प्रक्रिया अगले मंथ के मध्य तक शुरू हो जाएगा, जो कि ऑनलाइन मोड में रहेगा। अब तक आई रिक्तियों में अधिकतर एलडीसी के पदों पर इसके लिए बहाली आई हुई है, जिसके लिए आपको टाइपिंग टेस्ट जरूरी होता है। विज्ञापन में कुछ ऐसे पद की रिक्तियां भी शामिल होगी जिनके लिए फिजिकल टेस्ट देना जरूरी होगा। तो ये पूरी जानकारी इसमें बताया गया है कि आपका नोटिफिकेशन बहुत जल्द रिलीज की जाएगी, जिसमें सारी जानकारी बता दी जाएगी कि किस पद के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होगा, साथ ही कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे और साथ ही किस पद के लिए कितना सीटें हैं। ये सभी जानकारी इसी मंथ के जो सेकेंड या थर्ड वीक में जो है नोटिफिकेशन आ जाएगी और अगले मंथ के सेकेंड वीक से आप इसके लिए आवेदन की जो प्रक्रिया है वो भी शुरू कर पाएंगे। तो सारी जानकारी हम आपको इस Website के माध्यम से उपलब्ध करा देंगे, तो आप इस Website को हमेशा विजिट करें जहाँ पे सारी जानकारी आपको मिलती है। जितने सारे लेटेस्ट जॉब होते हैं सबकी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। फिर भी कोई डाउट है, कन्फ्यूजन है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमने आपको सारी जानकारी समझाने की कोशिश किया। अभी तक आपने Telegram Group से ज्वाइन नहीं करा तो इस Website पे ही टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आप इस पर क्लिक करिए और जाइए Telegram Group से जुड़िए, जहाँ पे करीब इक्कीस हज़ार से भी अधिक छात्र जुड़ चुके हैं। अब आपकी बारी है, यहाँ जुड़िए, हर एक अपडेट आपको यहाँ शेयर कर दिया जाएगा। धन्यवाद।